Lok Sabha चुनाव से पहले Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा का दूसरा चरण शुरू होने वाला है, लेकिन इस बार ये यात्रा नए नाम से और नए रूट पर निकाली जाएगी। नमस्कार, आप ये खबर ulta chasma uc पर देख रहे हैं। दोस्तों, भारत जोड़ो यात्रा का दूसरा चरण यानी कि Bharat Nyay Yatra 14 जनवरी से मणिपुर से महाराष्ट्र तक के लिए निकाली जाएगी। Congress ने इस यात्रा का पूरा रूट मैप भी जारी कर दिया है। ये यात्रा यूपी के 20 जिलों से होते हुए गुजरेगी, यानी कि यूपी में सबसे ज्यादा लंबे समय तक यात्रा रहने वाली है। दोस्तों, Congress की करीब 6700 किलोमीटर लंबी Bharat Nyay Yatra लगभग 66 दिनों तक चलेगी। इस दौरान यात्रा देश के 15 राज्यों के 110 जिलों से होकर गुजरेगी। ये यात्रा सबसे ज्यादा दिनों तक उत्तर प्रदेश में रहेगी, क्योंकि उत्तर प्रदेश देश का सबसे बड़ा राज्य है और Congress यहां पर अपनी पकड़ मजबूत करना चाहती है। Congress की ओर से बताया गया है कि भारत जोड़ो यात्रा यूपी में 11 दिन तक रहेगी। इस दौरान 20 जिलों में करीब 1074 किलोमीटर लंबा सफर तय किया जाएगा। दोस्तों, इस यात्रा का रूट मैप Congress ने खुद अपने एक्स अकाउंट पर शेयर किया है। ये देखिए, ये वो रूट मैप है। इसके साथ बताया गया है कि 66 दिनों की यात्रा की शुरुआत मणिपुर के इम्फाल से होने वाली है। इम्फाल में एंट्री होगी। मणिपुर के 4 जिलों में कुल 107 किलोमीटर का सफर एक दिन में तय होगा। इसके बाद नागालैंड में एंट्री होगी। 2 दिनों में 5 जिलों से होकर दो सौ सत्तावन किलोमीटर की दूरी तय की जाएगी। फिर असम में 8 दिनों में 17 जिलों में 833 किलोमीटर का सफर तय होगा। अरुणाचल में एक दिन में एक जिले और 55 किलोमीटर की दूरी तय की जाएगी। इसके बाद मेघालय में आएंगे और मेघालय में एक दिन में एक जिला और 5 किलोमीटर की यात्रा होगी। फिर वेस्ट बंगाल में 5 दिनों में 7 जिलों में 530 किलोमीटर का सफर। बिहार में 4 दिन में 7 जिलों से गुजरते हुए 425 किलोमीटर की दूरी तय होगी। Congress की ये यात्रा झारखंड में 8 दिनों में 13 जिलों से होते हुए 804 किलोमीटर का सफर तय करेगी। फिर ओडिशा में 4 दिनों में 4 जिलों से 341 किलोमीटर की दूरी तय की जाएगी। इसके बाद बारी आती है छत्तीसगढ़ की। छत्तीसगढ़ में यात्रा 5 दिनों में 7 जिलों के जरिए 536 किलोमीटर की दूरी तय करेगी। फिर मध्य प्रदेश में जाएंगे, जहां पर अभी-अभी Congress चुनाव हार चुकी है। मध्य प्रदेश में 5 दिनों में 9 जिलों से होकर 698 किलोमीटर की दूरी तय की जाएगी। इसके बाद बारी आएगी राजस्थान की, जहां पर Congress अभी-अभी अपनी सत्ता हार चुकी है भारतीय जनता पार्टी से। यहां पर राजस्थान में एक दिन में 2 राज्यों से होकर 128 किलोमीटर का सफर होगा। फिर गुजरात की बारी आएगी और गुजरात में 5 दिनों में 7 जिलों से गुजरते हुए 445 किलोमीटर की दूरी तय की जाएगी। और फिर महाराष्ट्र में 5 दिनों में 6 जिलों से होते हुए 480 किलोमीटर की सफर तय होगी।
वहीं दोस्तों, Congress के जो नेता हैं जयराम रमेश, उन्होंने बताया है कि ये यात्रा का सबसे बड़ा जो हिस्सा है वो हमारा उत्तर प्रदेश होने वाला है और उत्तर प्रदेश में उनका कहना है कि Rahul Gandhi के अनुयायी में ये यात्रा 11 दिनों में यूपी में रहने वाली है, जिसमें एक हज़ार चौहत्तर किलोमीटर की दूरी तय की जाएगी। ये प्रदेश में 20 जिलों से होकर गुजरेगी, जिसमें चंदौली, वाराणसी, भदोही, इलाहाबाद, प्रतापगढ़, अमेठी जो कि Congress का गढ़ रहा है, Rahul Gandhi तीन बार यहां से सांसद रह चुके हैं, रायबरेली, लखनऊ यूपी की राजधानी, फिर सीतापुर, लखीमपुर जो कि किसानों का एक गढ़ रहा है, किसानों की बड़ी संख्या में यहाँ पर आबादी है और किसान आंदोलन भी यहाँ पर हो चुका है। फिर आएगी बारी शाहजहांपुर की, फिर बरेली, फिर रामपुर, फिर मुरादाबाद, मेरठ, अलीगढ़, मथुरा, आगरा, कासगंज इस पूरी यात्रा में शामिल होंगे। दोस्तों, इस यात्रा के जरिए ही Congress एक बार फिर देश के सबसे बड़े सूबे में अपनी पकड़ बनाने की कोशिश कर रही है। आपको बता दें दोस्तों, इस साल देश में आम चुनाव होने वाले हैं, इसीलिए राहुल की Bharat Jodo Nyay Yatra का राजनीतिक महत्व और ज्यादा बढ़ जाता है। इसकी शुरुआत भी हिंसा के चपेट में आए मणिपुर की राजधानी इम्फाल से हो रही है, जहां प्रधानमंत्री मोदी एक बार भी नहीं पहुंचे। वहीं राहुल दूसरी बार मणिपुर के लोगों के ताजा जख्मों पर मरहम लगाने की पूरी कोशिश करने जा रहे हैं। इससे पहले भी हिंसा के दौरान राहुल मणिपुर के राहत शिविरों में लोगों से मिलने पहुंचे थे, जिससे जनता में राहुल को लेकर विश्वास बढ़ने की और ज्यादा उम्मीद है। दोस्तों, यात्रा को लेकर ताजा ताजा बने विपक्ष के इंडिया गठबंधन में किसी प्रकार का गलत संदेश ना जाए, इसके लिए गठबंधन में शामिल सभी पार्टियों को Congress की ओर से यात्रा में शामिल होने का न्योता भी दिया गया है। आम लोगों को इस यात्रा से जोड़कर loksabha चुनाव में अपनी ओर करने के जो मकसद से Congress ये यात्रा निकाल रही है, उससे सभी नागरिक संगठनों और देश के आम लोगों से इससे जुड़ने का आह्वान भी किया गया है। इस यात्रा के बारे में आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम है फरहीन अंसारी। आप रहें स्वस्थ मस्त, बस यही है दुआ हमारी। अलविदा।